हाय एवरीवन, मैं Shikha Bhardwaj अपने चैनल में आप सभी का welcome करती हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो नीचे दिए गए लाल बटन को क्लिक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और साथ में लाइक का बटन दबाना मत भूलिए।
आज बनाएंगे तिल गुड़ की पट्टी या गजक, और मैं आपके साथ एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट भी शेयर करूंगी जिससे कि हमारी तिल गुड़ की पट्टी एकदम करारी बनेगी। देखिए बिल्कुल क्रिस्पी है, क्रंची, आराम से टूट रही है। तो अगर आपकी तिल गुड़ की पट्टी हार्ड हो जाती है तो मैं आपके साथ कुछ टिप्स शेयर करूंगी जिससे कि आपकी तिल गुड़ की पट्टी भी एकदम क्रिस्पी करारी बनेगी। तो आइए बना लेते हैं तिल गुड़ की पट्टी या तिल गुड़ की गजक बहुत ही आसानी से। तो बहुत ही क्रिस्पी तिल की पट्टी या गजक बनाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पे ले लिए हैं तिल। तिल मैंने लिए हैं 1 कप प्लस 1/4 कप, यानी कि 1 1/4 कप मैंने तिल लिए हैं। अगर ग्राम्स में देखा जाए तो 250 ग्राम यानी कि 250 ग्राम तिल हैं। गुड़ मैंने लिया है 1 कप। अगर ग्राम्स में देखा जाए तो ये 200 ग्राम गुड़ है। तो तिल की क्वांटिटी गुड़ से थोड़ी सी अधिक है, तिल ज़्यादा लिए हैं मैंने। आप चाहें तो गुड़ और तिल की क्वांटिटी बराबर ले सकते हैं। मैंने तिल थोड़े से ज़्यादा लिए हैं, 1 1/4 कप। देसी घी लेंगे हम 1 टेबलस्पून यानी कि एक बड़ा चम्मच। और हमारा सीक्रेट इंग्रेडिएंट है 1/4 टीस्पून बेकिंग सोडा, यानी कि 1/4 चम्मच डालेंगे हम बेकिंग सोडा। कढ़ाई गरम कर ली है, हम अपने तिलों को भून लेते हैं। तो हमारे तिल 1 कप से थोड़े से अधिक हैं, 1 कप प्लस 1/4 कप तिल हैं। इनको हम हल्की आंच पे भून लेते हैं। देखिए हमारे तिल भुन चुके हैं, गोल्डन से कलर के हो गए हैं। बस गैस ऑफ कर देंगे, इनको हम पीसेंगे। पीसने से पहले मैं थोड़े से तिल निकाल लेती हूँ, 1 टेबलस्पून के करीब। इनको हम ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे और बाकी तिलों को ठंडा करेंगे और पीस लेंगे। तिल को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे ताकि जल्दी से ठंडे हो जाएं और फिर इनको हम पीसेंगे। ठंडे हो गए हैं, इन्हें हम डाल देते हैं एक मिक्सी के जार में और इनको पीसेंगे हम। अब तिल हमने डाल दिए हैं मिक्सी के जार में पीसने के लिए और थोड़े से तिल मैंने रोक लिए हैं, देखिए 1 टेबल स्पून ऊपर से स्प्रिंकल करने के लिए। देखिए मैंने इसको पीस लिया है और बहुत बारीक नहीं पीसना हमें, थोड़ा सा मोटा पीसेंगे इसको। देखिए थोड़ा रफ पीसा हुआ मैंने तिल को, तो रेडी है ये। अब बनाते हैं गजक। मैंने यहाँ एक प्लास्टिक शीट ले ली है, आप इसकी जगह पर बटर पेपर यूज़ कर सकते हैं या फिर आप अल्यूमिनियम फॉइल यूज़ कर सकते हैं। तो मोटी वाली प्लास्टिक शीट है और इसके ऊपर मैं हल्का सा घी लगाकर और ग्रीस कर दूंगी इसको, ताकि जब हम गुड़ की पट्टी फैलाएंगे इसके ऊपर तो वो चिपकेगी नहीं, बिल्कुल आराम से निकल आएगी। तो देखिए इस प्लास्टिक को मैंने फैला लिया अच्छी तरह से और अच्छी तरह से ग्रीस कर दिया इसके ऊपर घी से। अब फिर से हमने वही कढ़ाई गर्म कर ली है और मैं डाल रही हूँ इसमें 1 टेबलस्पून देसी घी और घी को मेल्ट कर लेंगे। घी ऐड करने से हमारी जो गजक है वो बिल्कुल भी हार्ड नहीं होगी, खस्ता बनेगी। घी मेल्ट होना स्टार्ट हो रहा है। अब मैं डाल देती हूँ इसमें अपना 1 कप गुड़। गुड़ को मैंने छोटे पीसेस में तोड़ा हुआ था ताकि आराम से मेल्ट हो जाए हमारा गुड़। तो बस इसको मिक्स करेंगे, अभी मेल्ट हो जाएगा।
साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ 1 टीस्पून पानी, और पानी डाल के मिक्स कर देंगे। पानी ऐड करने से गुड़ को मेल्ट करने में आसानी होती है। तो बस 1 टीस्पून पानी ऐड किया है मैंने। हमारा गुड़ मेल्ट होना स्टार्ट हो गया है। यहाँ हमारा गुड़ मेल्ट हो गया है और देखिए झाग आने स्टार्ट हो गए हैं इसमें। अब कुछ देर और पकाएंगे इसको और फिर हम इस गुड़ को चेक करेंगे। अब एक बोल में पानी लिया है मैंने, थोड़ा से गुड़ के ड्रॉप्स डालूंगी इसमें और चेक करेंगे हम गुड़ को। कि देखिए इस तरह से। अब इसको चेक कर लेते हैं। तो देखिए जो बॉल बन रही है इसकी सॉफ्ट है और चिपचिपी है, सॉफ्ट बॉल है। तो गुड़ हमारा बिल्कुल तैयार नहीं है अभी। अगर इसी स्टेज पे आप अपनी गजक बना देंगे तो आपकी गजक बिल्कुल अच्छी नहीं बनेगी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि गुड़ हमारा बिल्कुल ठीक से पकना चाहिए। इसे अब कुछ देर और पकाऊंगी मैं और फिर हम दोबारा चेक करेंगे इसे। तो बस लो फ्लेम पे आप इसको कुछ देर और कुक कर लीजिए इसी तरह से चलाते हुए। गुड़ को लो फ्लेम पर और कुछ देर पकाएंगे हम। और देखिए मैंने डाल दी इसमें कुछ इलायची के दाने भी। इसी स्टेज पे डाल दीजिए इलायची के दाने और मिक्स कर लीजिए इसको भी। तो अब गुड़ को हमने कुछ देर और पका लिया, इसे एक बार और चेक कर लेते हैं। तो फिर से मैं पानी में कुछ ड्रॉप्स डाल के देखूंगी इसकी। अब देखिए मैं डाल रही हूँ तो ड्रॉप की तरह नहीं गिरा है ये, देखिए लंबा लंबा गिरा है इस तरह से। तो ये इसकी पहचान है। और तोड़ के देख लेते हैं इसको। तो देखिए मैं तोड़ रही हूँ तो ये टूट रहा है आराम से मेरे से, और टूटने में आवाज़ भी आ रही है इसमें हल्की हल्की सी, यानी कि बिल्कुल तैयार है अब हमारा गुड़। तो बस अब इसमें ऐड कर देंगे baking soda, 1/4 teaspoon baking soda दिया था हमने, ये डाल दूंगी मैं इसमें और इसको तेज़ी से मिक्स कर देंगे हम। अब आप देख सकते हैं बेकिंग सोडा ऐड करते ही गुड़ का कलर एकदम से लाइट हो गया है। इसको फटाफट मिक्स किया हमने। अब फ़ौरन हम इसमें ऐड कर देते हैं अपने पिसे हुए तिल, जो हमने पीस के रखे थे भून के, वो डाल देंगे। तिल और गुड़ को हमने फटाफट मिक्स कर दिया। देखिए काम बहुत जल्दी जल्दी करना है आपको, बहुत फास्ट करना है क्योंकि गुड़ जो है वो जमना स्टार्ट हो जाता है फ़ौरन ही। तो बस जल्दी जल्दी मिक्स कर देंगे इसको, तिल और गुड़ को अच्छी तरह से। देखिए मिक्स हो गया है। अब देखिए तिल और गुड़ बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है और बिल्कुल डो के फॉर्म में आ गया है। तो बस मैं इसको स्प्रेड कर दूंगी अपनी पॉलीथीन के ऊपर, जिस पर मैंने घी स्प्रेड किया हुआ है पहले से ही। तो देखिए बिल्कुल रेडी है। अब इसको हम स्प्रेड कर देते हैं फ़ौरन। अब तिल और गुड़ का मिक्सचर हम अपनी पॉलीथीन शीट के ऊपर फैला देंगे। अब देखिए मैं स्पून में से निकाल रही हूँ इस तरह से, और स्पून के ऊपर मैंने थोड़ा सा घी लगाया था पहले ताकि चिपके नहीं, और फिर मैंने इस तरह से निकाल लिया है सारा मिक्सचर जो भी है। और अब इसको मैं थोड़ा सेट कर दूंगी। स्पून पे घी लगा हुआ है इसलिए चिपकेगा नहीं। इस तरह से काफ़ी गर्म है अभी, लेकिन मैं टच कर पा रही हूँ अभी, ठंडा होना स्टार्ट भी हो गया है। अब मैं इसको हाथ से थोड़ी शेप दूंगी।
देखिए इस तरह से। अब मैंने इसके ऊपर एक और पॉलीथीन शीट रख दी है क्योंकि मुझे बेलना है इसको। तो अब मैं इसको बेलूंगी, बहुत आराम से बेल जाएगा ये, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी आपको बेलने में। जितना पतला रखना चाहें आप अपनी गजक को, पट्टी को, उतना पतला कर लीजिए। वैसे जितनी पतली होगी उतनी अच्छी बनेगी ये, कुरकुरी बनेगी उतनी। तो मैं इसको अच्छी तरह बेल लेती हूँ। अब मैंने इसके ऊपर पॉलीथीन शीट रख के और इसको बेल लिया है आराम से। देखिए बिल्कुल रेडी है। अब हमने जो ये भुने हुए तिल थोड़े से बचा के रखे थे, ये मैं डाल दूंगी ऊपर से ताकि देखने में अच्छे लगेंगे। अभी थोड़ी वार्म है गजक हमारी, तो ये चिपक जाएंगे। तिल डालने के बाद भी मैं इसको एक बार बेलन चला दूंगी इसके ऊपर, ताकि जो तिल है वो चिपक जाए गजक के ऊपर। अभी ये वार्म ही है, इसी समय हम इसमें कट के निशान लगा देंगे क्योंकि बाद में कट नहीं होगी फिर ये जमने के बाद। मैंने इसमें कट के निशान लगा लिए हैं देखिए। तो इसको ठंडा कर लेती हूँ मैं, फिर दिखाती हूँ आपको। तो अब हमारी तिल की पट्टी ठंडी हो चुकी है बिल्कुल पूरी तरह से। तो इसे हम निकाल लेते हैं अब पॉलीथीन में से। अब देखिए बिल्कुल बिस्किट की तरह हमारी करारी गजक बनके तैयार हुई है हमारी तिल की पट्टी। देखिए जहाँ हमने निशान लगाए थे उस निशान पे आराम से टूट जाएगी ये। ये देखिए इस तरह से। पॉलीथीन के ऊपर स्प्रेड करने का फ़ायदा ये होता है कि बहुत ही ईजिली निकल आती है ये। हमने पॉलीथीन के ऊपर घी भी स्प्रेड किया था, तो देखिए किस तरह जम गई है ये बिल्कुल। ये देखिए जो हमने निशान लगाया था उस पर आराम से टूट रही है। देखिए बिल्कुल बिस्किट की तरह लग रही है करारी। बहुत ही बढ़िया हमारी तिल की पट्टी बनके तैयार हो गई है। तो लीजिए अब बिल्कुल तैयार है हमारी बिल्कुल खस्ता करारी तिल गुड़ की पट्टी या गजक। और आपने देखा हमने कितनी जल्दी इसको बना लिया है, फटाफट बन जाती है और बहुत ही करारी है। मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए किस तरह से टूट रही है, एकदम बिस्किट की तरह टूट रही है ये। ये देखिए, और बहुत टेस्टी भी है, झटपट बन जाती है। तो इसको आप कई दिन तक स्टोर कर सकते हैं, जल्दी ख़राब नहीं होगी। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी। Thanks for watching.